Hello friends, welcome to technical talks. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे वी आई का पी यू के लॉक unlock कर सकते हैं और वो भी कस्टमर सपोर्ट का कांटेक्ट किए बिना। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने वी आई के ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं जो कि आपको काफ़ी यूज़फुल हो सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के दौरान आपके पास कुछ ऐसी ऐसी और ऐसी एरर आ सकती है, लेकिन आपको हार नहीं मानना है, आपको ये प्रोसेस दूसरी बार स्टार्ट करनी है। पी यू के कोड को unlock करने के लिए सबसे पहले आपको आपके मोबाइल में डायलर पैड को ओपन कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप कर देना है स्टार वन नाइन नाइन और उसके बाद हेयर्स आपको टाइप करना है स्टार वन नाइन नाइन हेयर्स। इतना करने के बाद आपको वी आई के सिम से आपको यहाँ पर ओके कर देना है। इतना करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है तीन नंबर पे मैनेज अकाउंट वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो आपको यहाँ पर सिंपली थ्री नंबर एंटर कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया और उसके बाद यहाँ पर आपको सेंड कर देना है। आप जैसे ही वहाँ पर सेंड करोगे तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आप सिक्स्थ नंबर पे देख सकते हैं पी यू के नंबर लिखा हुआ है। तो हम यहाँ पर सिक्स नंबर एंटर कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर से सेंड कर देंगे। तो उसके बाद यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, आपके जिस मोबाइल पर पी यू के कोड लग गया है वो नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है और यहाँ पर सेंड पर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों, मैं वो कर देता हूँ। अब जैसे ही मोबाइल नंबर एंटर करके वहाँ पर सेंड करेंगे तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना बर्थ ईयर डाल देना है। आपने जिस डॉक्यूमेंट, आपने जो भी डॉक्यूमेंट दिया हो उसमें जो भी ईयर हो वहाँ यहाँ पर आपको वही डालना है। मान लीजिए कि आपने आधार कार्ड है उस वो डॉक्यूमेंट दिया था और उसमें जो ईयर है आपके बर्थ का वही आपको यहाँ पर डालना है। तो यहाँ पर मेरे बर्थ का ईयर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ जो कि मेरे आधार कार्ड में था। तो मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया। इतना करने के बाद यहाँ पर आप सेंड पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं वहाँ पर आप जैसे ही अपना बर्थ ईयर डालकर सेंड पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद तुरंत ही आपके पास आपका पी यू के कोड है वो आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मुझे मिल गया है dear customer P U K for your number is, और उसके बाद पी यू के कोड हमारा यहाँ पर लिखा है। तो दोस्तों, ये आपके फ़ोन का पी यू के नंबर होगा। तो आपको इस पी यू के नंबर को उसके अंदर एंटर कर देना है जहां पर आपके पास पी यू के मांग रहा है। आपको वहां पर नंबर ऐड करके ओके पर क्लिक कर देना है। और अगर वहां पर आपके पास नया पी यू के सेट करने को बोल रहा है तो आप बहुत आसान सा वहां पर पी यू के कोड सेट कर सकते हैं। लेकिन लेकिन वहां पर अगर नया पी यू के सेट करने को नहीं बोल रहा है तो आपको आपका पी यू के वहां पर डालकर ओके कर देना है, तो आपका मोबाइल जो है वो unlock हो जाएगा। तो दोस्तों, ये तो हमने सीखा कि आप कैसे अपना वी आई का पी यू के कोड मालूम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि आपको कैसे ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व करना है।
आपको मैं कुछ ऐसा बताऊंगा जिसके ज़रिए आपके पास वापस से वो पी के कोड कभी भी नहीं मांगेगा। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग पर चले जाना है। जैसे कि मैं यहाँ पर अपने सेटिंग पर चले जाता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक कर दिया है और उसके बाद अभी मैं इसको कैंसिल कर दूंगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिक्योरिटीज़ के ऑप्शन पर चले जाना है। आपको आपके सेटिंग्स में सिक्योरिटी जहाँ पर भी हो वहाँ पर आपको ढूंढ लेनी है और उसके अंदर एंटर हो जाना है। जैसे कि यहाँ पर मेरी सिक्योरिटी एंड लोकेशन है। अगर आपके अगर आपको सिक्योरिटी नहीं मिलती है तो आप यहाँ पर से सीधा ही सर्च बार में सर्च भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिक्योरिटी में एंटर हो जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है जो कि मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, सिम कार्ड लॉक। आपके मोबाइल में सेटिंग में आपको सिक्योरिटी में सिम कार्ड लॉक वाला ये ऑप्शन ढूंढ लेना है और उसके अंदर एंटर हो जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉक सिम कार्ड वाला ऑप्शन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मेरे मोबाइल में दोनों नंबर है, एक बी एस एन एल का है और एक वी आई का है। तो यहाँ पर दोनों में ही अलग-अलग ये दिखाएगा, सेपरेट दिखाएगा। अगर मैं वी आई के ऊपर चलता हूँ तो यहाँ पर भी मुझे दिखाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला जो लॉक सिम कार्ड वाला ऑप्शन है वो डिसेबल है। अगर आपके मोबाइल में ये अनेबल है और अनेबल ही होगा अगर आपके मोबाइल में पी यू के लग गया होगा तो, तो आपको इसको सिंपल यहाँ पर से डिसेबल कर देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर डिसेबल किया हुआ रखा है। तो आप यहाँ पर जैसे ही ये डिसेबल करेंगे तो आपके पास कभी भी पी यू के कोड नहीं मांगेगा। तो इस तरह आप पी यू के नंबर unlock कर सकते हैं और पी यू के की प्रॉब्लम से हमेशा के लिए छुटकारा भी पा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट लाता रहता हूं। और दोस्तों मैंने वी आई के ऊपर और भी वीडियोस बना रखे हैं जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, आप वहां पर से सीधा ही देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।